हैलो दोस्तों, hindi ki bindi चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो आज मैं बात करने वाली हूँ असिस्टेंट प्रोफेसर की भर्ती प्रक्रिया को लेके। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि असिस्टेंट प्रोफेसर के तीन सौ अड़सठ पदों पर जो है भर्ती होने वाली है। तो प्रदेश के राजकीय महाविद्यालय में असिस्टेंट प्रोफेसर के तीन सौ अड़सठ पदों पर भर्ती की प्रक्रिया जो है जल्द ही शुरू की जाएगी। उच्चतर शिक्षा निदेशालय ने शासन को रिक्त पदों का जो है ब्यौरा भेज दिया है। तो जल्द ही जो है शासन की ओर से UPPSC को पदों का अधियाचन भेज दिया जाएगा और इसके बाद जो है आयोग विज्ञापन जारी करके जो है भर्ती प्रक्रिया शुरू कर देगा। उच्च शिक्षा निदेशालय ने कई महीने पहले ही राजकीय महाविद्यालय से रिक्त पदों का ब्यौरा मांगा था। निदेशालय ने पहली बार रिक्त पदों की जो जानकारी थी वो ऑनलाइन मांगी थी। इस व्यवस्था के लागू होने से भर्ती के बाद रिक्त पदों को लेके किसी भी तरह की जो गुंजाइश है कि कोई प्रॉब्लम होगी, कोई हेरफेर होगा, वो नहीं होगा, क्योंकि ऑनलाइन जो है सब कुछ होगा, तो कोई भी इसमें बदलाव नहीं हो सकता किसी भी प्रकार का। तो निदेशालय को राजकीय महाविद्यालय से प्रोफेसर के तीन सौ अड़सठ रिक्त पदों के बारे में सूचना मिली थी। तो चलिए, ये काफ़ी अच्छी खबर है कि यहाँ पे आपको UPPSC GDC की तरफ से जो है, तो ये वैकेंसी जो हो गई वो आपकी UPPSC GDC की ओर से है, जिसमें आपको तीन सौ अड़सठ पदों पर जो है भर्ती आने वाली है। तो जो भी जानकारी होगी, जो भी चीज़ें आती रहेगी उधर से भर्ती को लेके, आप सभी को जो है चैनल के माध्यम से मैं बताती रहूँगी। और इसके बाद जो भी नोटिफिकेशन जारी होगा वो सभी बताते रहेंगे और तैयारी भी हमारी उसी प्रकार से चलती रहेगी। तो और जल्द ही जो है हम असिस्टेंट प्रोफेसर की तैयारी भी हम शुरू कर देंगे, जैसे कि आपके आगे ही जो है काफ़ी सारी वैकेंसी अब आ रही है, UPHESC की भी आ रही है, तो अब जो है तैयारी रह गई है। तो जैसे ही ये नोटिफिकेशन जारी हो जाता है, इसके बाद हम अपनी तैयारी शुरू कर देंगे, जो भी सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग। तो चैनल से जुड़े रहिएगा जो भी चाहती हैं, और कुछ अगर बदलाव चाहते हैं कि इस तरीके से जो है पढ़ाया जाए या कोई चीज़ चेंजेस किया जाए, तो वह भी कमेंट करके बताइएगा, ताकि एक नए सिरे से जो है आपकी पढ़ाई जो है वो जारी हो सके। तो कुछ भी अगर बदलाव चाहते हैं, कुछ भी चेंज किया जाए, तो वह भी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, क्योंकि यहाँ अलग-अलग थॉट्स होते हैं, यहाँ अलग-अलग लोगों की सोच है, तो ताकि उसके अनुसार जो है कुछ बदलाव भी आ सकता है पढ़ाई में, जो भी आपका सिलेबस है उसमें। तो आप सभी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आप किस तरीके से पढ़ना चाहते हैं, ताकि उसी प्रक्रिया में आपकी पढ़ाई जो है मैं करा सकूँ, जो भी हमारा सिलेबस है। तो चैनल से जुड़े रहिएगा, जो भी जानकारी होगी आप सभी को इसके माध्यम से पता चलता रहेगा। धन्यवाद।